हलो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने जा रहे हैं एंड्रोइड की तो एंड्रोइड में अपना लेटस्ट वर्जिन जैनी 8.0 Oreo मार्किट में लांच कर दिया गया है जो के 25 अगस को लांच किया गया है तो इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे जीरो औरियो ऑपरेटिंग सिस्टम की और फ्रंग मेरा नाम है साजिद और आप देख रहे हैं टैक उर्दू तो चलिए फ्रंग वीडियो शुरू करते हैं दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप लोगों से रुक्वेस्ट करना चाहता हूं अगर आप लोग इस चैनल पर न्यू है तो प्लीज इस चैनल को सब्क्राइब कर लेजिए ताकि हमारी नहीं आनेवाड़ी वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को मिल सक दोस्तों Android Oreo में खास बाद ये है कि इस उपरेटिंग सिस्टम में सबसे ज्यादा स्पीड पर फॉक्स किया गया है कि जल्द से जल्द ये उपरेटिंग सिस्टम मॉबाल के अंदर लोड हो जाए और इसकी जो हम लोग एप्स चलाते हैं यूज करते हैं यानि प्ले स्टोर मिलेगी कि आपने जब अपनी एप्स को बंद करना है यानि मिनिमाइज होंगी तो नीचे जो बैक्राउंड के अंदर आपको दो से तीन एप ही ओपन मिलेंगी बाकी सारी की सारी बंद कर दी जाएंगी यानि ओफ हो जाएंगी आटोमेटिकली तो इसका जो सबसे बड़ा फाइदा वो मेरी नजर में यही है कि यह सबसे फास्ट काम करता है और आपकी जो बैक्राउंड एप चलती थी उन से आपको चिटकारा दिलाता है और इस से जो सबसे बड़ा फाइदा होता है वो है बैटरी के अंदर आपको बहुत ज़्यादा सहूलत मिलती है आपकी जो लॉग इन करते हैं तो हमें बार बार लॉग इन करना पड़ता था तो लेकिन अब एंड्रॉइड ओरियो के अंदर यानि एंड्रॉइड ओरियो 8.0 के अंदर ये प्रॉब्लम भी सॉल्व कर दी गई है आपके लॉग इन जो इंफॉमेशन होगी वो आपके मुबाइल के सेव जाएगी आपको दुबारा दुबारा इस लोग इन करना पड़ेगा है फिल नहीं करना पड़ेगा बलकि यह आटो फिल ओ जाएगी और आटो लोग इन होजा एगी उसके लावा जो तीसरी बड़ी चीज Android Oreo के अंदर शामिल की गई है वो है Pictures in Pictures यानि के आप Apps के उपर Apps यूज कर सकते हैं यानि अगर आपने Facebook के उपर Live हैं और आप दूसरा काम भी कर सकते हैं यानि अपने Gmail को चैक कर सकते हैं अपनी Facebook को यूज कर सकते हैं इसी तरह आप मुक्तलिफ किसम की एप को Dual Function के तैत यूज कर सकते हैं इसके लावा अगर हम लोग बात करते हैं Notification Dot की तो हमने देखा था कि मुक्तलिफ एप जब हम लोग यूज करते थे तो उनके उपर मुक्तलिफ डॉट से नजर आते थे जो हमारे Prana Operating System थे यानि Android के Operating System थे लेकिन अब Android 8.0 Oreo के अंदर ये प्रॉब्लम भी आपको हल कर दी गई है जिसके अंदर आपको Notification Dot मिलेंगे आपने जसके Notification के उपर क्लिक करना है तो आपको उस जगह पर ले जाएगा जहां पर वो Notification या जिस लिंक के तहत वो आ रहे होते हैं इसके लावा अगर हम लोग बात करते हैं कि इसकी Protection की यानि Security Protection की तो इसके अंदर बहुत ही कमाल क्या Features जो Security Features हम लोग कह सकते हैं वो शामिल किये गए हैं यानि जो भी एप हम लोग Play Store से उनको करेंगे वो भी Scan होंगी और उसके अलावा जो हम लोग किसी और Source से यानि किस और वेब साइट से करते हैं तो उनको भी ये इनिशूर करेगा कि क्या वाकिए सेफ एप हैं या नहीं उसके लावा आपको हर एप के लिए Permission देना होगी इसके अंदर तो ये भी बहुत अच्छा इसके अंदर फीचर्स शामल किया गया है अब इसके लिए Android 8.0 का जो सबस बहुत कम थी यानि वो बहुत कम टाइम के अंदर ही दोबारा चार्ज करनी पड़ती थी इस वज़ए से ये Android Oreo 8.0 के अंदर बहुत ही ज्यादा फॉकस जो है वो बैटरी को बचाने के लिए किया गया है उसके लावा अगर हम लोग फन की बात करें तो Android 8.0 Oreo के अंदर इमो से बात करें तो यहां पर आपको डाउनलेडबल फॉंट्स मिलते हैं यानि आपको जब आप डिवैल्प करते हैं तो आपको यह सौलत मिलती है कि इसके अंदर पहले से ही फॉंट्स मजूद होंगे उसके लावा आपको यहां पे एक और जो सबसे बड़ा फाइदा वो यह मिलता है अडेप्टिव आइकन का है यानि आपकी जो एपस है उसको फूल कस्टमाइज कर सकते हैं अपने तरीके के साथ उसको देख सकते हैं दोस्तों यह थी आज की वीडियो अगर आप लोगो यह वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कीजिए अपने दोस्तों के साथ शेर कीजिए और इस चैनल को भी सब्क्राइब कर लीजिए तो फ्रेंग मिलते हैं नेक्स वीडियो के अंदर अला आफिस